नमस्कार, D5 channel Hindi के प्रोग्राम स्पोर्ट्स वर्ल्ड में मैं वंदना आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट प्रदीप शाही जी। शाही जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी शेन वॉर्न का निधन हो गया है। मात्र 24 घंटों में दो खिलाड़ियों का निधन हो गया।
शुक्रवार का दिन क्रिकेट इतिहास में एक बहुत दुखद दिन रहा। मात्र 24 घंटे में ऑस्ट्रेलिया के दो पूर्व खिलाड़ियों का निधन होना बहुत ही दुखद रहा। सबसे पहले रॉड मार्श, जो कि पूर्व विकेटकीपर थे ऑस्ट्रेलिया के, वो कई दिनों से अस्पताल में उपचाराधीन थे, उनका निधन हो गया। और बीती रात शेन वॉर्न, जो कि महान स्पिनर थे, उनका भी बावन साल की उम्र में निधन हो गया हार्ट अटैक के कारण। वह अपने घर में ही मृत पाए गए। सबसे खास बात एक इसमें ये रही कि शेन वॉर्न ने अपनी मौत से कुछ समय पहले ही, कुछ मिनट पहले ही रॉड मार्श के निधन पर शोक व्यक्त किया था ट्विटर हैंडल के जरिए। और ये खास बात इसलिए भी मानी जा रही है कि दो खिलाड़ियों का इस तरह का निधन होना क्रिकेट जगत में एक बहुत ही दुखद घड़ी को न्योता दे रहा है। ये चीज़ अविश्वसनीय सी लग रही है कि शेन वॉर्न अब हमारे मध्य नहीं रहे। आईपीएल के पहले सीजन में शेन वॉर्न ने राजस्थान रॉयल्स की ओर से कप्तानी करते हुए राजस्थान रॉयल्स को विजेता बनाने में अहम रोल अदा किया था। श्रीलंका और भारत के मध्य चल रहे क्रिकेट मैच के दौरान भी शेन वॉर्न और रॉड मार्श को श्रद्धांजलि देते हुए काली पट्टियां पहनी गई और उसके बाद खेला गया मैच। इसके अलावा न्यूजीलैंड में चल रहे ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मध्य पहले विश्व महिला कप के दौरान भी काली पट्टी पहनकर दोनों पूर्व खिलाड़ियों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। शेन वॉर्न के बारे में बता दें कि 23 साल की उम्र में उन्होंने भारत की तरफ से उन्नीस सौ तिरानवे में सिडनी टेस्ट में पदार्पण किया था और आखिरी मैच उन्होंने इंग्लैंड के साथ खेला था, जो उनके संन्यास लेने से पहले था। एक खास बात यह कि शेन वॉर्न ने टेस्ट हो या फिर एक दिवसीय मैच, उन दोनों में 1000 से अधिक विकेट लेने में सफलता हासिल की थी। जी।
भारत श्रीलंका टेस्ट मैच में नर्वस 90 का रिकॉर्ड बराबर हो गया है। क्या कौन है ये बल्लेबाज?
जी, भारत श्रीलंका का मैच मोहाली में चल रहा है। पहले दिन भारत की टीम ने 6 विकेट पर तीन रन बनाए थे और इसमें नर्वस 90 का शिकार होने वाले थे विकेट कीपर ऋषभ पंत, जो छियानवे रन बनाकर आउट हुए। ऋषभ पंत का ये पांचवा मौका है वो नर्वस 90 का शिकार हुए हैं। इससे पहले भारत के पूर्व क्रिकेटर और पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी भी पाँच बार नर्वस 90 का शिकार हो चुके थे। पंत के डेब्यू के एक और भी रिकॉर्ड उनके सामने बहुत अच्छा बना, उनका ये कि उन्होंने 42 छक्के लगाकर टेस्ट मैच में दूसरा स्थान हासिल कर लिया है। पहले स्थान पर हैं बेन स्टोक्स, इंग्लिश बल्लेबाज, जिनके नाम 43 छक्के हैं और ऋषभ पंत के नाम 42 छक्के हैं। और तीसरे स्थान पर हैं भारत के कप्तान रोहित शर्मा, जिनके नाम अब तक 34 छक्कों का रिकॉर्ड बन चुका है। अब यह देखना होगा कि अगले सीरीज जो मैच हमारा दूसरा होगा, ऋषभ पंत क्या बेन स्टोक्स का रिकॉर्ड तोड़ पाएँगे या फिर अभी उनका समय देरी में आएगा। जी।
भारत की महिलाएँ किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं हैं, ऐसा ही निशानेबाजी का भी है, जिसमें भारत की महिला ने स्वर्ण पदक हासिल किया। क्या है पूरी खबर?
मिस्र में आईएसएसएफ वर्ल्ड कप का आयोजन किया जा रहा है। निशानेबाजी में भारत की तीन महिलाओं निवेता, ईशा सिंह और रुचिता बिनेरकर ने मिलकर 10 मीटर एयर पिस्टल में स्वर्ण पदक हासिल करके भारत को लगातार दूसरा स्वर्ण पदक दिलाने में अपना योगदान दिया है। भारत की ओर से अब तक दो स्वर्ण और एक रजत पदक हासिल किया जा चुका है। तीन पदक होने के चलते भारत की टीम, हमारी भारत की टीम इस समय टॉप पर है और ये देखना होगा अभी कई मैच हमारे शेष हैं, तो क्या ये स्थान हमारा भारत का बरकरार रहेगा, इसके ऊपर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। जी।
यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध चल रहा है, ऐसे में दो फुटबॉल खिलाड़ियों की मौत का मामला भी सामने आ रहा है। क्या है पूरा मामला?
जी, बेहद दुखद है। यूक्रेन और रूस के मध्य युद्ध जो है वो 10 दिनों से लगातार जारी है और कई नागरिक भी मारे जा चुके हैं बड़ी संख्या में। इसकी के चलते दो फुटबॉल खिलाड़ी 21 साल के विताली सेपिलो और 25 साल के दमेत्रो मार्टिनेको ने इस युद्ध में अपनी जान गंवा दी है। इसके अलावा कई लगभग 400 से अधिक खिलाड़ियों के यूक्रेन के बारे में लापता होने की भी जानकारी सामने आ रही है, जो बेहद दुखद स्थिति को बयां करती है।
आपको यह भी बता दें कि बीजिंग में कल बीते दिन यानी कि शुक्रवार को 2022 शीतकालीन पैरा ओलंपिक की शुरुआत हुई और इसमें रूस के 71 खिलाड़ियों और बेलारूस के 12 खिलाड़ियों को पैरा ओलंपिक से निष्कासित कर दिया गया। इन सभी को वापस अपने अपने देश भेजने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। और यूक्रेन की टीम, खास बात यह है कि यूक्रेन की टीम पैरा ओलंपिक में शिरकत करने के लिए पहुंच चुकी है। अब यह देखना होगा कि यूक्रेन की टीम वहां पर रूस और बेलारूस के खिलाड़ियों की गैर मौजूदगी में अपने प्रदर्शन को कितना सुधारने में सफल हो सकेगी। जी
शाही जी, विभिन्न खबरों पे आपने अपना प्रतिक्रम रखा, आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी नमस्कार।
कल फिर से स्पोर्ट्स की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।